धन्नीपुर में मस्जिद के लिए आवंटित जमीन पर विवाद, हाइकोर्ट की लखनऊ बेंच में दायर हुई याचिका। रानी कपूर और रमा रानी ने दायर की याचिका। दिल्ली की रहने वाली हैं दोनों महिला जिन्होंने याचिका दायर की है। अयोध्या के धन्नीपुर गांव में आवंटित है जमीन। बता दें कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को आवंटित है पांच एकड़ जमीन। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर यूपी सरकार ने आवंटित की है जमीन। याचिका पर आठ फरवरी को हो सकती है सुनवाई। तो ये दोनों महिलाएं दिल्ली की रहने वाली हैं। अयोध्या के धन्नीपुर गांव में आवंटित की गई है जमीन। सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को आवंटित है पांच एकड़ जमीन। लेकिन अब इस पर भी विवाद बढ़ गया है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर यूपी सरकार ने ये जमीन आवंटित की। खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए मेरी सहयोगी निकिता सरीन जुड़ गए। निकिता, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद यूपी सरकार ने धन्नीपुर में मस्जिद के लिए जमीन आवंटित की, अब उस पर भी विवाद होता नजर आ रहा है।
जी बिल्कुल। तो अगर हम बात करें अयोध्या विवाद की तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या के धन्नीपुर गांव में मस्जिद के लिए जमीन आवंटित की, लेकिन अब इस जमीन के आवंटन के विरुद्ध इलाहाबाद हाइकोर्ट की लखनऊ बेंच में याचिका दायर की गई है और याचिकाकर्ता ने मस्जिद के लिए आवंटित जमीन पर अपना हक जताया है।
हम्म
आपको ये भी बताना चाहूंगी खुशबू कि इस संबंध में रानी कपूर पंजाब और रमा रानी पंजाब की तरफ से बुधवार को लखनऊ हाईकोर्ट बेंच में याचिका दाखिल की गई और याचिकाकर्ता ने कहा है कि जो पांच एकड़ जमीन मस्जिद के लिए आवंटित की है उसका मुकदमा अयोध्या के बंदोबस्त अधिकारी जो बंदी के समक्ष पहले से ही जो विचाराधीन है और इसकी सुनवाई अब आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस को होनी संभव है।
हम्म हम्म हम्म
और उन्होंने अपनी याचिका में कहा है कि बंटवारे के समय उनके माता पिता पाकिस्तान पाकिस्तान के पंजाब से आए थे और वह फैजाबाद जनपद में बस गए थे और निजी विभाग में उन्हें जो भी पद पर नौकरी भी मिली थी।
हम्म
और रानी कपूर जो पंजाब है और उनकी जो बहन है रमा रानी पंजाब, उन्होंने कहा है कि उनके पिता को वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड सिक्सटी रुपए में पांच साल के लिए धन्नीपुर गांव में जो जमीन थी वो दी गई थी और फैजाबाद जो कि अब अयोध्या में है उसमें अट्ठाईस एकड़ जमीन जमीन पट्टे पर दी गई है।
हम्म हम्म ठीक। हम्म निकिता, ऐसे में ये माना जा रहा है कि आठ फरवरी को इस मामले में सुनवाई हो सकती है।
खुशबू
अभी तक तय नहीं है तारीख, लेकिन ये माना जा रहा है।
जी आ, मैं ये भी बताऊंगी कि इसकी अवधि यानी कि जो पांच साल की अवधि बीत जाने के बाद भी उस वक्त जमीन उनके परिवार, वो जो उनका परिवार है वही उपयोग कर रहे थे और उन्हीं के कब्जे में थी। और यही नहीं, वो जमीन का जो संबंधित पूरा जो रिकॉर्ड है उसमें भी दर्ज हो गया है।
हम्म
और अभी इसी बीच नाइनटीन नाइंटी एट की अगर हम बात करें तो तहसील तहसील द्वारा जो उनके पिता हैं उनका ये जमीन जो संबंधित रिकॉर्ड से हटा दिया गया था और इसके विरुद्ध याचिकाकर्ता की जो मां है उन्होंने फैजाबाद अपर आयुक्त के यहाँ लंबे समय तक कानूनी लड़ाई लड़ी, जिसके बाद उनके पक्ष में ही फैसला हुआ है।
हम्म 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 निकिता, खबर पर नजर बनाए रखिएगा, आगे भी आपसे अपडेट लेते रहेंगे।
खुशबू।
बहरहाल खबर पर जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।